जैजै श्री रादे हम जा रहे हैं मत्रा भगवान श्री किष्ण का जन्मों सब आने वाला है उसकी तैयारिया देखने के लिए और साथ हम आपको बहुत सारी डिटेल्स बताने वाले हैं व्रिनावन के किस मंदिर में कब जन्माष्ट मी मनाई जा रही है निदवन बाके ब्यारी रादरमन जी शांसंद्र गोविन देब जी उसी के साथ श्री किस जनव भूमी पर किस दिन क्या उससब होने वाला है मत्रा में किस दिन क्या उससब होने वाला है क्या तैयारी आने वाले हैं मुत्रा पहुंचके तो आप हमारी वीडियो को पूरा देखिए गाई यह मत्रा वरिंदावन की मल्टी लेवल पार्किंग तो मिलते आप से मुत्रा में मुत्रा वरिंदावन रोड पर ऐसे यह बोड लगाए गई हैं जिसमें भगवान के वो दर्शाय गई हैं वो लेखे गई हैं अभी हम हैं मत्रा वरिंदावन की बीच में हम मत्रा पहुंचने ही वाले हैं और बीच बीच में या बेरियर्ट भी लगे हैं वो सब हम आपको दिखाएंगे आपसे बस एगी विंदी है वीडियो को पूरा देखिएगा यहां पर य देखिए यह भगवायन जी जो कालिया मर्दन की आता यहां पर यह वाला बोर्ट लगाए गया श्री किस्टन जन्मुस्ता बस आप वीडियो को पूरा देखिएगा हम आचुके हैं मत्रा के मसानी पर और यहां पर बेरियर्ट सवगरा लगने शुरू हो चुके हैं और यह लिए काफी मतलब काम चलना शुरू हो चुका है हम अभी जैसे से आगे पहुंचेंगे आपको बताएंगे करीब 20 मंच बनेंगे जिन पर आप छोटी-छोटी प्रस्तुतिया देखेंगे 19 के लगबग सेल्फी पॉइंट्स बनेंगे 19 के लगब सेल्फी पॉइंट्स बने आये उसके साथ ही हम आपको सारी डटेवसम जानकारी देंगे जो हम आपके लिए लेकर आएंगे ताइस में जानकारी आप विडिως को पूरा देखेगा जो कि हमारा मत्रा है पूरा दोलहन की तरह सजाया जाएगा क्योंकि हमारे कनहिया का चन्मोसव है 25 अगस्ते से 27 अगस्ते तक यमनाइज के घाट सजेंगे रंगुलियां बनाई जाएगी हमारे जो मत्रा व्रिंदावन के मंदर है पूरी रोशनी से जगमग होंगे जो हमारा मत्रा का जो विश्राम गाट है केशी गाट है वहाँ पर दीपों से दीबदान किया जाएगा आप देखेंगे छोटी छोटी जो मतलब तैयारियां है वो हमारे याँ पर शुरू हो चुकी है डिवाइडरों पर पेंट हो रहा है वाल पर पीछे पेंटिंग भी हो रही थी 24 अगस्त से 6 दिबसी श्री कृष्ण लीला का महसब का आयोजन होगा जसमें की आपको मैं बता दू 26 अगस्त को भगवान की शोबयात्रा नगर भ्रमड के लिए निकलेगी 26 अगस्त को भगवान श्री कृष्ण जी की शोबयात्रा नगर भ्रमड के लिए निकलेगी मुत्रा में श्री कृष्ण जन्मस्थान पर 24 तारिक को 24 अगस्त को सायम साथ बजे मीरा भाई चरित्र का आयोजन होगा जसमें आप मीरा भाई चरित्र सुनेंगे 25 तारिक को रादक्रिष्ण बेवा होगा 26 को जन्मस्थान की लीला होंगी जिसमें की बाल लीला की अंतरकत आप माकंचुरी लीला का दर्शन करेंगे और यह हमारा है डीगेड 26 तारिक को जन्मस्थान लीला होगी बाल लीला के अंदरकत आप माकंचोरी लीला का प्रथम मिलन श्याम सकाई का दर्शन करेंगे 28 तारिक को सुबार 9 बजे गिरीराजी का अभिशेकों का 10.30 बजे बजन संध्या सायम 7 बजे लीला होगी तो हम आ गई हैं जनम भूमी के द्वार पर यहां से आप जाते हैं तो आपको धागुर्दी का मंदिर का दर्शन होता है तो आप देखें कि हम खड़े हुए श्रीकिसन जनमिस्थान भूमी के प्रविस द्वार पर राधे अब आप यहां से चल रहे हैं आगे आगे हम बताने वाले हैं हमारे जो भगवान श्रीकिसन है उनका जनमिस्था मनाया जा रहा है 26 अगस्त को रोहडी नक्षत्र वा सरवार्द सिद्धी योग में मनेगी जनमास्थमी 5250 वट्ष पून करके 5255 वट्ष में प्रवेश करेंगे दुआ पर योग में बाद्र बद्र मास् कृष्ण पक्षप अस्तिमी दिथी को रोहडी नक्षत्र में मत्रापूरी में कंस के कारगार में वसुदेव की पतनी देवकी के गर्ब से श्री भगवान जी अव्तरित हुए थे आपको पताई होगा तो हम है भी मत्रा में आपको बता दें 26 अगस्त जनबूमी यानि 26 तारिक को जनबूमी में सोबा 5 वजे मंगलार्चन के साथ उत्षब शुरू हो जाएंगे भजन कीर्टन शुरू हो जाएंगे रात 12 वजे ठागुर्दी का अभिशेक दर्शन होगा द्वारकादीश मंदिर में सोबा 5 वजे अभिशेक रात पौने 12 वजे से जर्माभिशेक दर्शन इसकौन मंदिर विरंदावन रात 3 9 वजे से माभिशेक अरे कृष्ण संकीरतन रात 12 वजे आप देखेंगे मैं आपको डेटेल्स में जानकरी दूंगा उसी के साथ हम दे शौनचन पानी भॉरा हुआ है पुल के नीचे और यहां पर यह देखेंगे लाइटिंग की सज़ावट होने जायं हर रात्तरी के समय यहां पर यह साब लाय 270 maturity होगी आगे बढ़ हुआ है पानी हुआ हम पीचे सथी मुडैकर पानीचन लेकिन शौन हम आपको पूरी बंद है कि यह बारिस आई है मतरा में चक्कवा को पानी वर्गोई तो हम अपनी जो जानकारी उसको कंटिन्यू करते हैं पहले पंडे जी बोल रहे हैं कि यह जो प्रेपरेशन चल रही है आप उनका अनद लिजिए उनकी नजारे का अनल लेजे और हम आपको बताने वाले हैं हमारा पुराना व्रणावन पर डेली दर्शन के साथ इन सभी तयारियों को देख सकते हैं आपको कहीं भी जाने कि आव पर यहां से हम जा रहे हैं जनम भूमी की तरफ और हम जनम भूमी मंदिर में दर्शन करके एक तरफ खड़े होके वहां से आपको सारी इंफोर्मेशन देंगे तो आप अब आप आज कितनी तारिक आप पहले तो यह बताईए आज तारिक आप कब आएंगे मुत्रा इसके में दिशन करना है तो हब चल रहे हैं जनम भूमी की तरफ तो अब हम आपको पूरी पूरी मत्रा पूरी नहीं घुमाने वाले हैं क्योंकि समय की अबावता है हमारे पास तो हम पोष्ज गये हैं जनम भूमी मंतरा जनब भूमी पर CDU हमारे बागवान का यह जनम आमप्रा जनम भूमी 25 तारिक को यही पर बहुत सुन्दर दर्शं होने तो आप सभी जरूर आएगा पंडी जी किया कहींगे आप अरे वाद कितना सुंदर दर्शन है यह देखिए रात के समय तो और जाद आनन्द हुआ यह आप तो आपको बस करना कुछ नहीं है बस वीडियो देख रही है यदि आप बिंदावन मतुरा आ रहे हैं चलो अरे वाह जहू तो आप यदि आवन मतुरा आ रहे हैं जन्माश्टमी में तो अपना मुबाइल पर्स चस्मा ये सारे लोकर में जमाओंगे प्रिशासन को समझाना पड़ रहा है लेकिन कुछ येक्ति मानी नहीं रहे हैं भाई प्रिशासन का सहियो करें दर्शन करने में तो यहां पर लाइटिंग वगरा हो चुकी है रात्री को पड़े जी बहुत मतलब आनंद होने वाला है तो आजी रात्री आ जाओगे यहां से जा रहे हैं फिरम मिलेंगे आप से कल तो अभी हम जनम भूमी से निकल ली हैं वापिस व्रंदावन के लिए आपको मिलेंगे हम और आपको मिलेंगे हमकल हमारे साथ हम आ गए हैं अब जनम भूमी से पूत्रा कुंड यह पूत्रा कुंड पर यहां पर माय शुदान है ठाकुर जी के उपवस्त्र धोई थे और यहां पर भी बहुत सुंदर होने वाला है तैयारी चल रही है दिखाओ और बताओ गाटन पर पेंट देगो कितने सिट्टिंग में मस्तों अब हम बहरे यह दो को सामना भाया कर रहे हैं तुमारी वैसे तुम्हारे पार देप्प्र चक्चु है तुम्हारे को दूर ती दिख जावें तो हम यहां से चल रहे हैं कहां की तरब पंडी ज तो यह हमारा आ गया श्रीकृष्ण जनम्हुमी का दूसरा गेट जहू यहां पर भी देखो जह चल लेए देखो तही आरी पेंटिंग है जहू श्रीकृष्ण जनमिस्तान गेट नमबर टू यह कौन सी जग है पंडी जी पूत्रा गुंद को चोराय हो है नाम ना पतो जा ठूसरे जानकारी तूसरे जानकारी बप्ता आधे की जानकारी वाला परचा को आपको बताने वाले थे इसकौन मंदिर में प्रेम मंदर में रात्री 12 बजे से माविशेक होगा उसके एक घंटे बाद नंदोस्था होगा प्रेम मंदर में चंद्रोदय मंदिर में श्याम को हरिनाम संकीरतन चपपन बोग अरपेद रात बारा बजे माविशेक और 27 तारिकों श्री बांके विहरी जी मंदिर में रात बारा बजे मंदिर के घर्व ग्रह में ठाकुर जी का अभिशेक होगा रात 1.45 यानि पौने दो बजे ठाकुर जी स्वर्ण संगासन पर बैठके हम सभी वक्तों को दर्शन देंगे और 15 पर मंगला आड़ती होगी श्री राधारमन जी में सुबह 9 बजे से अभिशेक शुरू हो जाएगा श्री ठाकुर जी का दूद दही की शैस शरकरा जड़ी बूटी यमनाजल से जो की 12 बजे तक रहेगा आप दर्शन कर सकते हैं शाजी और राधातामुतर बंदिर में 10 बजे से माभिशेक रंग जी गोविंदेब जी गोपिनाजी शामसुंदर गोकुला नंद में रात्री 12 बजे से अभिशेक होगा तो यह जो इन्फोर्मेशन है आप इस इन्फोर्मेशन को इस वीडियो को सभी के साथ शियर करें त ृष राधरी के समय रात्री को आपको रात्री के आपको लाइटिंग देखाएंगे ग्याय पंडीत तो इस पार क्यों जन्माति परी है kitty हो रही है। और 27 अगस्त की 26 अगस्त को मैंने आपको बताया जनभूमी मंदर में मनाई जा रही है और 27 तारिक को ब्यारी जी राधारमन जी राधा दमुदर जी गोकुला नंजी कि यहां पर होडिंग्स लगे हुए हैं बड़ी सुंदर सुंदर बट मिलते हैं आप से व्रणावन में जब तक के लिए राधे राधे